जय हिंद दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम आपका PF withdrawal process करके बताएंगे कि कैसे आप अपना पीएफ का जो अमाउंट है खुद ही निकाल सकते हैं और आपके अकाउंट में प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों बहुत सारी कंपनीज आपका पीएफ काटती हैं या आपने जॉब छोड़ दी है या एडवांस में आपको पीएफ चाहिए तो आपको क्या करना पड़ेगा, एक यूएएन नंबर आपको प्रोवाइड किया जाता है कंपनी के द्वारा, तो वो यूएएन नंबर आपको अपना एक्टिवेट करवाना बहुत ज़रूरी है, उसके बिना आप आगे की कार्रवाई नहीं कर पाएंगे। अगर आपको अपना यूएएन नंबर पता है तो आपको पता होगा यूएएन नंबर की सहायता से हम पीएफ के पोर्टल पर लॉगिन कर पाते हैं। तो अगर आपको पासवर्ड नहीं पता है तो उसका पासवर्ड भी आप फॉरगेट कर लेंगे। इसके बाद में जो स्टेप करना होता है, हमें ई नॉमिनेशन करना होता है, वहाँ पर किसी नॉमिनी को हमें असाइन करना पड़ता है। इसके बाद में हमें बैंक अकाउंट हमारा वेरीफाई करना पड़ता है, हमको हमारा पैन कार्ड भी वेरीफाई करना पड़ता है, किसी किसी केस में दोस्तों आधार भी वेरीफाई करना पड़ जाता है। तो इस तरह से आपको अगर एडवांस के अंदर पीएफ विड्रॉल करवाना है दोस्तों तो डेट ऑफ एग्जिट डली हो या ना डली हो कोई इशू नहीं होता है। और डेट ऑफ एग्जिट अगर आपकी डल गई है तो आपको पेंशन और पूरा का पूरा पीएफ है वो आप विड्रॉल कर सकते हैं। तो ये इनके ऊपर हमने ऑलरेडी वीडियोस बना रखी है दोस्तों, हमारी प्लेलिस्ट में आप देख सकते हैं नॉमिनेशन, बैंक अकाउंट वेरीफाई वगैरह आप कैसे कर सकते हैं। तो हम सीधा ही आपको हम किसी भी ब्राउजर पर लेके चलते हैं। यहाँ पर आपको क्या लिखना है दोस्तों, P A F U A N login लिख देना है आपको। प्रोविडेंट फंड का लॉगिन करेंगे जैसे ही हम, तो ये देखिए पहली पहली वेबसाइट आपको खुलेगी, एम्प्लॉयज़ प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन। इस पर हमने आपको क्लिक कर देना है। कोई मैसेज आएगा तो उसको आप सिंपली ओके कर देंगे। आप दोस्तों अपना यूएन नंबर, पासवर्ड और कैप्चा कोड डालने के बाद में साइन इन पर क्लिक कर देंगे। तो सारी की सारी डिटेल डाल के जैसे ही हम साइन इन के ऊपर क्लिक करेंगे दोस्तों तो एक ओटीपी चला जाएगा। OTP has been sent on registered mobile number, जो भी आपके चार डिजिट ये बता देगा और आपको ये ओटीपी आईडी भी देगा दोस्तों। ये आईडी आएगी तो उस आईडी का कुछ लेना देना नहीं होता है, आपको सिंपली ओटीपी डालना है यहाँ पे और कैप्चा कोड डाल के सबमिट कर देना है। तो किसी किसी केस में दोस्तों ये आपको ओटीपी के लिए नहीं भी पूछेगा, लेकिन मोस्ट ऑफ the cases में ये पूछ लेता है। ये देखिए हमारा लॉगिन हो चुका है दोस्तों। लॉगिन होने के बाद में आपको एक दो चीज़ें मैंने आपको बताया था कंफर्म कर लेनी है। जैसे आपको अपनी केवाईसी एक तो कंफर्म करनी है सबसे पहले तो। तो दोस्तों आपको मैंने जैसे शुरू में बताया आपकी केवाईसी अपडेट होनी चाहिए। तो आप क्या करेंगे, मैनेज के अंदर जाएंगे, जो तीसरा ऑप्शन वहाँ पे आ रहा है, जैसे ही केवाईसी पर क्लिक करेंगे तो ये देखिए दोस्तों आपका बैंक अकाउंट है अप्रूव हो चुका है और आपका पैन अकाउंट है जो पैन नंबर है वो भी अप्रूव हो चुका है। अगर आप इसमें किसी में चेंज करना चाहते हैं तो ये देखिए बैंक पैन में ऊपर जाकर के अपडेट कर सकते हैं। जब तक आपका ये अप्रूव यहाँ पे नहीं दिखाएगा तो आप आगे नहीं बढ़ सकते हैं। इसके साथ में दोस्तों आपके अकाउंट में कितना पैसा पीएफ में पड़ा है वो भी आप सिंपली देख सकते हैं। व्यू पर जाएंगे जैसे ही तो लास्ट ऑप्शन जो आ रहा है पासबुक, पासबुक पर जैसे ही क्लिक करेंगे वापस से आपको यहाँ पे अपना यूएन नंबर और पासवर्ड डाल देना है।
तो जैसे ही हम साइन इन पर क्लिक करेंगे दोस्तों तो हमारी पासबुक खुल जाएगी। पासबुक खुलने के बाद में ये देखिए आपका सारा का सारा शेयर यहाँ पे दिखा देगा। एम्प्लॉई का शेयर इतना है, एम्प्लॉयर का शेयर इतना है। आप यहाँ पे तीसरा ऑप्शन जो आ रहा है पासबुक का, उसके ऊपर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके जितने भी मेंबर आईडी होगी उनकी डिटेल आपको यहाँ पे दिखा देगा। जैसे हम ये जी ए वाला जो हमारी पहली मेंबर आईडी है, इससे हम पैसा निकालना चाहते हैं। तो जैसे ही दोस्तों लास्ट में आप आएंगे तो ये देखिए यहाँ पे आप अपना देख सकते हैं कितना अमाउंट आप निकलवा सकते हैं। तो two five seven nine plus seven eight seven plus one seven nine two इक्यावन सौ अट्ठावन रुपये है और हम पाँच हज़ार रुपये यहाँ से निकलवाना चाहते हैं, विड्रॉल करना चाहते हैं। तो फिर से हम हमारे उसी पोर्टल पर आ जाएंगे। उसी पोर्टल पर आने के बाद में दोस्तों आपको लास्ट में जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है ऑनलाइन सर्विसेज का, यहाँ पर आना है। यहाँ पे आपको काफ़ी सारे ऑप्शन दिखाई देंगे। आपको फर्स्ट ऑप्शन क्लेम फॉर्म पे जाना है दोस्तों। जैसे ही आप क्लेम फॉर्म पर जाएंगे आपकी डिटेल यहाँ पे आ जाएगी, name, date of birth, mobile number वगैरह, आधार नंबर वगैरह। तो आपको पहला काम ये क्या करना है, यहाँ पे आपको अपना बैंक अकाउंट डाल करके वेरीफाई के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही हम बैंक अकाउंट डाल के वेरीफाई करते हैं, अगर आपको इस तरह का मैसेज आता है तो इसका मतलब ये है कि आपका बैंक बिल्कुल ओके है, वेरीफाई हो चुका है। आपको सिंपली येस पर क्लिक कर देना है और ये देखिए बैंक के आगे आपका क्लिक टिक भी यहाँ पे लग जाएगा। अब हम प्रोसीड फॉर ऑनलाइन क्लेम पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही हम क्लिक करेंगे दोस्तों तो हमारे ऊपर ये देखिए मोबाइल नंबर डिटेल वगैरह सब आ जाएगी। I want to apply for, यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शन आपको दोस्तों दिखाई दे सकते हैं। जैसे कि ऊपर यहाँ पे आपको दिखाया गया था फॉर्म 31, 19, 10C और 10D, लेकिन आपकी प्रोफाइल के अकॉर्डिंग यहाँ पे फॉर्म सेलेक्ट होंगे। जैसे हमने अभी एडवांस के अंदर पीएफ निकालना है तो ये देखिए फॉर्म 31 आ जाएगा। इसके ऊपर जैसे ही हम क्लिक करेंगे दोस्तों तो काफ़ी सारी डिटेल हमसे फिर से पूछेगा कि सेलेक्ट सर्विसेज। तो हमने दो वहाँ पे आईडीज़ बताई थी मैंने आपको, आर जे और जी ए करके। तो जिस भी कंपनी से आपने पीएफ विड्रॉल करना है, पहले वाली कंपनी का पीएफ कंफर्म करना है दोस्तों कि अगले वाली कंपनी में ट्रांसफ़र हो चुका है नहीं, अदरवाइज आपको दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। तो हमने जी ए हमारी बाद वाली कंपनी है उससे पीएफ विड्रॉल करना है दोस्तों। किस उद्देश्य के लिए करना है, हमारा क्या पर्पज़ है पैसा विड्रॉल करने का। देखिए नीचे वाला जो रेड हो रहा है उनसे आप सिलेक्ट नहीं कर सकते हैं। जो भी आपके ऊपर एप्लीकेबल होता है, हैंडीकैप इक्विपमेंट परचेज करना है, पावर कट, इलनेस आ गया, नेचुरल क्लाइमेटीज आ गई, नॉन दो महीने से ज़्यादा अगर आपको वेजेस नहीं मिली है, या आउटब्रेक ऑफ पेंडेमिक वगैरह, जो भी आपके ऊपर एप्लीकेबल होता है। हम नॉर्मली इलनेस अगर यहाँ पे डाल देते हैं, और मैंने आपको पासबुक में दिखाया था दोस्तों हमारे बावन सौ कुछ रुपये पड़े थे, तो हम यहाँ पे पाँच हज़ार रुपये विड्रॉल करने के लिए यहाँ पे रिक्वेस्ट लगा रहे हैं। और दोस्तों जितने रुपए की विड्रॉल आप रिक्वेस्ट लगाते हैं, ज़रूरी नहीं है कि उतने के उतने रुपए आपको पीएफ डिपार्टमेंट इशू करके देगा, जारी कर देगा आपके अकाउंट में। उससे आधे भी आ सकते हैं, उससे कम भी आ सकते हैं। ये टोटली डिपेंड करता है पीएफ डिपार्टमेंट के ऊपर कि वो कितने रुपए आपको जारी करके देते हैं। यहाँ पे दोस्तों आपको एम्प्लॉई का एड्रेस, मतलब आपका खुद का एड्रेस यहाँ पे डालना है। आपको यहाँ पे नेम, एड्रेस वगैरह सब डाल देना है। स्टेट आपको अपना सेलेक्ट कर लेना है। डिस्ट्रिक्ट दोस्तों जो भी आपका होगा वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। जो ड्रॉप डाउन लिस्ट आएगी उसी में से आपको सेलेक्ट करना है। इसके बाद में यहाँ पे आपको सिटी डाल देनी है, पिन कोड आपको अपना यहाँ पे डाल देना है।
एड्रेस डालने के बाद में दोस्तों आपको upload scanned copy of cheque, आपको अपने जो बैंक का चेक होता है कैंसिल चेक लगा सकते हैं, उसके ऊपर सिग्नेचर कर सकते हैं, या बैंक की पासबुक का फर्स्ट पेज भी आप अपलोड कर सकते हैं। जो भी दोस्तों अपलोड करेंगे वो जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए, 100 केबी से 500 केबी के बीच होना चाहिए। उसके अंदर बैंक का नाम, आईएफएससी कोड वगैरह बिल्कुल साफ दिखाई देना चाहिए। स्कैंड कॉपी बिल्कुल पढ़ी लिखी जानी चाहिए कि हमें समझ में आनी चाहिए। तो आप यहाँ पे चूज फाइल जैसे ही करेंगे दोस्तों तो आपके जहाँ पर भी वो पड़ी होगी फाइल उस पर आपको चले जाना है और सिंपली व्यू पर क्लिक करेंगे तो ये देखिए इस तरह से आपको दिखा देगा कि ये चीज़ आपने अपलोड की है। अगर आपको भी समझ आ रही है तो डिपार्टमेंट वालों को भी समझ आ जाएगी, अदरवाइज आपको यहाँ पर टेंशन लेनी पड़ेगी। इसके बाद में यहाँ पर टिक है जो आई हेयर बाई मैं अपनी सहमति देता हूँ और गेट आधार ओटीपी पे आपको क्लिक कर देना है। तो दोस्तों आपके जो आधार कार्ड के चार डिजिट हैं वो आपको बता देगा और आपको यहाँ पे आधार ओटीपी के लिए पूछा जाएगा। तो हम validate OTP and submit claim form पर जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों तो online claim request is submitting, ये देखिए ओटीपी हमारा वेरीफाइड हो चुका है, ई के वाई सी हमारी अपडेटेड है और पीएफ एडवांस क्लेम फॉर्म हमारा सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है ऑन यूनिफाइड पोर्टल पर। तो हम इसकी पीडीएफ की डिटेल भी देख सकते हैं दोस्तों, फॉर्म में हमने क्या क्या यहाँ पे भरा था। अदरवाइज हम क्या करेंगे, ऑनलाइन एक्टिविटी में जाएंगे, ये क्लेम फॉर्म के लिए हमने यहाँ पे क्लेम पर गए थे और ट्रैक क्लेम स्टेटस पर जैसे ही हम जाएंगे तो ये देखिए फॉर्म 31 हमने पीएफ एडवांस का भरा था दोस्तों, 7 सितंबर को भरा था हमने, ये टाइमिंग आ जाएगी। और यहाँ के बाद में ऑनलाइन क्लेम सबमिटेड हमने सबमिट कर दिया है। इसके बाद में फील्ड ऑफिसर को चला जाएगा और इसका जिस जैसे भी डिपार्टमेंट को डिपेंड करता है उस टाइम में आपका प्रोसेस क्लेम कर लिया जाएगा। कोई कमी वगैरह होगी तो आपको बता दी जाएगी, उसका भी डिक्लेरेशन आपसे वहाँ पर ले लिया जाएगा। तो दोस्तों बाई चांस अगर आपका ये जो क्लेम है ऑनलाइन सेटल नहीं कर, कर पाते हैं, ये अगर रिजेक्ट कर देते हैं, क्योंकि अगर कोई उन्हें कमी लगेगी तो वो कोई आपको टाइम नहीं देते हैं, सुधारने का मौका नहीं देते हैं, वो डायरेक्टली आपका क्लेम है रिजेक्ट कर देंगे। और रिजेक्शन का जो भी रीज़न होगा दोस्तों वो आपके पासबुक में, हमने आपको पासबुक दिखाई थी, वहाँ पर आपको बोल जाएगा कि किस कारण से हमने रिजेक्ट किया है। तो उस रिजेक्शन की कमी को आपको दोस्तों सही कर लेना है, जो भी कमी होगी उसके बाद में आपको फिर से क्लेम रिजेक्ट अप्लाई करवाना है ताकि आपका जो क्लेम है टाइम से आ जाए दोस्तों। तो 21 वर्किंग डेज़ का टाइम ये मांगते हैं पीएफ डिपार्टमेंट वाले कि आपका जो क्लेम है 21 दिनों के अंदर हम दे देंगे, सब कुछ ओके रहता है। तो, तो इस तरह से आप अपने पीएफ का जो क्लेम है करवा सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो दोस्तों लाइक ज़रूर करें और भी इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो इनकम टैक्स से रिलेटेड, जीएसटी से रिलेटेड, पीएफ से रिलेटेड टाइम पर प्राप्त करने के लिए आप हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस तरह की वीडियो हम आपके लिए लाते रहते हैं। सब्सक्राइब करने का कोई भी पैसा नहीं लगता है। पीएफ से रिलेटेड दोस्तों कोई भी आपको हेल्प चाहिए हो हमारे से तो आप प्लीज़ कमेंट कर सकते हैं ताकि हम आपकी हेल्प कर पाएँ। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।